Hi friends, कैसे हैं आप सभी। Welcome to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले।
फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बालूशाही, और ये बहुत ही अच्छा बना है, बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बना है। आपको मैं इसमें सारे टिप्स और ट्रिक्स के साथ बताऊंगी कि कैसे आप हलवाई जैसा बालूशाही घर पे बना सकते हो, कितनी आसानी से बना सकते हैं। और तो चलिए मैं बताती हूँ मैंने कैसे बनाया है, और पूरा वीडियो देखिएगा, नहीं तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पे मैंने ये सबसे पहले मैं चाशनी बनाऊंगी। तो चाशनी के लिए मैंने 2 बाउल लिया है। यहाँ पे मैंने शुगर और ये मैंने लिया है इलायची और केसर घोल के रख लिया है, और ये मैंने लिया है वाटर, तो एक बाउल वाटर लिया है। तो सबसे पहले चाशनी के लिए मैंने कढ़ाई में चीनी डाल दिया है, 2 बाउल, और 1 बाउल पानी डालना है। और हमको एक चाशनी बनानी है। चाशनी मीन्स कि एक तार की चाशनी हमें नहीं बनानी है। यहाँ पे हमको केवल एक हल्का सा चिपचिपा हाथ में लगे बस उतना ही रखना है, एक तार की चाशनी नहीं चाहिए इसके अंदर। तो इस बात का हमको ध्यान रखना है। और अगर आपकी शुगर अगर थोड़ी गंदी हो तो आप उसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड करके चाशनी को अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखाने के लिए कर रही हूँ, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने 1 स्पून मिल्क ऐड किया है, और उससे क्या है कि हमारी चाशनी एकदम क्लीन हो जाती है। और उसके बाद मैं यहाँ पे चाशनी हमारी रेडी कर लेंगे। और उसके बाद हम यहाँ पे जो मैंने केसर घोल के रखा था वो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है, और जो मैंने इलायची कूट के रखा था वो ऐड कर दिया है। उसके बाद अब हम यहाँ पे इसको थोड़ी देर पकने देंगे, इतना कि थोड़ा थोड़ा सा गाढ़ी हो जाए हमारी चाशनी, तार नहीं बनाना है। और यहाँ पे अब हम बनाते हैं बालूशाही। तो बालूशाही के लिए मैंने 2 बाउल लिया था, आधा बाउल घी, और ये मैंने बेकिंग पाउडर लिया है 1, और थोड़ा सा मैंने ये साल्ट लिया है। साल्ट इसलिए वाटर लिया है, साल्ट हमें ज़रूर स्वीट वाली आइटम में डालना चाहिए, तो उससे बैलेंस हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने बेकिंग पाउडर ऐड कर दिया है, और ये मैंने बेकिंग पाउडर ऐड किया। और अब मैं यहाँ पे घी ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पे मैंने घी ऐड कर दिया है, और घी ही हमें यहाँ पे ऐड करना है, ऑयल नहीं ऐड करना है, घी से ही अच्छा बनता है बालूशाही। तो अब यहाँ पे हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे वाटर ऐड करेंगे। फिर वाटर हमको नॉर्मल टेम्परेचर से थोड़ा सा ज़्यादा ठंडा रखना है ताकि हमारे बालूशाही अच्छे बने, तो ये ध्यान रखने वाला है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा यहाँ पे फ्रिज का पानी भी ऐड कर लिया इसके अंदर। अब हम इसको मिला लेंगे। इसको हमें एक डो जैसा नहीं रेडी करना है, बस ऐसे ही हमको इसको मिक्स करके और कवर कर देना है। तो इस हाथों की हेल्प से हम देखिए इस तरह से मिक्स कर देंगे केवल। और डो हमको बहुत लूज नहीं रखना है, मतलब मीडियम रखना है, ना तो लूज ना हार्ड। तो इस तरह से केवल हमको मिक्स, ताकि मैदा और सब अच्छे से मिक्स हो जाए, बस ऐसे करके हमें कवर करके रख देना है। और इसको हमको 20 मिनट के लिए सेट होने के लिए रखना है।
और उसके बाद फिर हम इसका बनाएंगे बालूशाही। तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बता रही हूँ ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहे यहाँ पे कि किस तरह से हमें करना है। तो आप देख सकते हैं इसको मैंने इस तरह से कर दिया है और मैं इसको कवर करके रख दूँगी। और हमें डो जैसा नहीं चिकना करना है, इस तरह का ही रखना है, तभी हमें बालूशाही अच्छे बनेंगे। तो यहाँ पे हमने कवर कर दिया, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे अब 20 मिनट हो गए, आप देख सकते हैं हमारा जो डो है वो सेट हो गया है। तो अब हम इसको थोड़ा सा और मसल लेंगे और हम यहाँ पे मैंने चॉपिंग बोर्ड लिया है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि अब वहाँ उस डो को फैला लेना है और बीच से कट करना है। इस तरह से हमको 7 टाइम करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। इस तरह से वापस फैलाएंगे, फिर बीच से कट करेंगे, इसके ऊपर रखेंगे, वापस से इसको फ्लैट करेंगे और फिर से बीच से कट करेंगे। ये हम लेयर बना रहे हैं। इससे क्या होगा कि हमारे जो बालूशाही हैं उसके लेयर एक अलग अलग से रहेगी और खस्ता बनेगी। तो इस तरह से हमें 7 टाइम करना है। आप देख सकते हैं लेयर बन रही है। तो इस तरह से अगर हम बालूशाही को बनाएंगे तो हमारी बालूशाही बहुत अच्छी बनेगी। तो आप इस तरह से करके बना सकते हैं। और तो यहाँ पे देखिए ये हमारा रेडी हो गया है। तो इसको हम करने के बाद फिर से हम इसको थोड़ी देर के लिए फिर से सेट करेंगे 5 to 7 minute के लिए। तो एक बार हम और इसको कट करते हैं और फिर से इसको रख देते हैं और फिर हम सेट करेंगे इसको। तो ये स्टेप आपको बिल्कुल करना है फॉलो, नहीं तो फिर आपके नहीं बनेगा अच्छा बालूशाही। तो इस तरह से आपको ज़रूर करना है और ये मैंने बताया आपको 7 टाइम करना है, तो इस तरह से करना है उस। तो अभी ये हमारा लेयर्स बिल्कुल परफेक्ट बन गए, आप देख सकते हैं। तो इसका फिर हम कवर करके 5 मिनट से रख देंगे और इसको साइड में। अब वापस से हम डो को लेंगे तो इस तरह से अब हम इसको रोल कर लेंगे। तो आप सोच रहे होंगे कि हम रोल क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमको इसके तो लेयर्स लगाने हैं। तो इसको रोल इसलिए करते हैं ताकि जब हम तलेंगे बालूशाही तो हमारे बालूशाही में क्रैक नहीं आए, इसलिए हमको रोल करना होता है। तो इस तरह से हम रोल करके लंबा कर लेंगे और फिर उसको कट करेंगे और फिर बालूशाही का शेप देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये मैंने रोल रेडी कर लिया है। अब हम यहाँ पे कट करेंगे। कट करके मैं आपको दिखाती हूँ फिर कैसे रोल करना है वो भी दिखाती हूँ। तो आप इस तरह से देख सकते हैं और नाइफ़ की हेल्प से आप इस तरह से कट लगा लीजिए सभी पूरे डो में। तो इस तरह से और एक साइज के आप यहाँ पे बालूशाही के लिए ये कर लीजिए तो बहुत ही अच्छा रहेगा, बहुत अच्छे बनेंगे। इस तरह से साइड में रखते जाइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने पूरे कट कर लिए हैं बालूशाही के लिए। तो अब हम इसको अंदर शेप देंगे। तो शेप देने के लिए हमें क्या करना है, रोल कर लेना है हाथों की हेल्प से।
फ्रेंड्स, एक एक स्टेप आप बिल्कुल ध्यान से करिएगा तो ही आपके बालूशाही अच्छे बनेंगे। तो अब देखिए हमने इसको रोल करना है हमें, तो रोल देख सकते हैं आप मैंने कैसे कर रही हूँ, आप देख लीजिए। इस तरह से हमें हैंड से रोल करके बीच में थोड़ा सा यहाँ पे इस तरह से हाथों की हेल्प से हमें कर देना है। तो ये हमारे बालूशाही के डिज़ाइन अच्छे से परफेक्ट बन जाएंगे। इस तरह से हमें करना है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे बने हैं। तो देख लीजिए, अब मैंने यहाँ पे बहुत सारे बालूशाही बना के रेडी कर लिए हैं और ये बहुत ही अच्छे बने हैं। अब हम इसको तलने के प्रोसेस में ले चलेंगे। तो यहाँ पे मैंने ऑयल रखा है, गरम हो गया है। ऑयल को गरम करेंगे पहले, और पहले लो टू मीडियम पे ही रखेंगे और हाई फ्लेम पे नहीं हमको इसको फ्राई करना है, नहीं तो ये अच्छे नहीं होंगे, कच्चे रह जाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैंने सारे बालूशाही को डाल दिया है और यहाँ पे, और इसको हमें 2 से 3 मिनट एक साइड होने देंगे, फिर हम इसको पलटेंगे। तो एक आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एक साइड से हो गया है। तो हम एक एक करके पलट लेंगे ताकि दूसरी साइड से भी अच्छे से हमारे बालूशाही रेडी हो जाए। और ये बालूशाही बहुत अच्छे बने थे, बहुत अच्छे। आप ज़रूर इस होली इसको बनाइए, खाइए, खिलाइए और आपको भी बहुत अच्छा लगेगा। तो आप देख सकते हैं एक साइड कितना अच्छा, और ये एक एक लेयर ओपन हो रही है और हमारे जो बालूशाही हैं उनका साइज़ भी थोड़ा सा बड़ा हो गया है क्योंकि वो फूले हैं तो बहुत अच्छे हैं। उसके बाद हम इसको फ्राई करने के बाद दोनों साइड से अच्छे से कलर ब्राउन होने तक हमको इसको फ्राई करना है। और उसके बाद हमको इसको गुनगुने चाशनी में ही डालना है। हमको चाशनी को गुनगुना ही रखना है क्योंकि अगर हम इसको ठंडी चाशनी में डालेंगे तो इसमें जो रस होता है, जो चाशनी, वो ऑब्जर्व नहीं होगा। तो इसलिए हमें थोड़ा सा, अगर आपकी चाशनी ठंडी हो गई है तो उसको दोबारा से आप गुनगुना कर सकते हैं और फिर उसके अंदर आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे आप मेरे देखिए बालूशाही एकदम परफेक्ट कलर आ गया है। तो अब इसको हम ऑयल से निकाल लेंगे और डायरेक्ट हम इसको चाशनी में ही डालेंगे ताकि हमारे, आप देख सकते कितने अच्छे बने हैं, और ताकि अच्छे से हमारे बालूशाही उसके अंदर हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं चाशनी गर्म है और इसी में हम इसको डाल देंगे और इसको अच्छे से इसको रहने देंगे, इसके अंदर 4 से 5 मिनट रहने देंगे और उसके बाद फिर हम इसको पलट लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसको डिप कर दिया है और फिर उसके बाद थोड़ी देर बाद हम पलट लेंगे। आप चाहें तो इसको निकाल लीजिए तुरंत, नहीं तो आप ये दूसरा भी मैंने डाल दिया है तलने के लिए। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे बने हैं और एकदम सॉफ्ट और क्रिस्पी और बहुत अच्छे। और तो फिर फ्रेंड्स मेरे ये जो बालूशाही हैं वो रेडी हो गए हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये कैसे लगे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मेरा बनाने का तरीका आपको कैसा लगा तो वो भी बताइएगा।
तो फ्रेंड्स, आपको मैं एक बार एक तोड़ के भी दिखाती हूँ कि अंदर से कितने अच्छे और जूसी बने हैं। आप देख सकते हैं अंदर तक चला गया है एकदम, और एकदम सॉफ्ट बने हैं, आप देख लीजिए। तो बहुत ही अच्छे बने थे। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए और फ्रेंड्स फैमिली में। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में। Happy Holi to all of you.